हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं Biology in Human Welfare के पार्ट ट्वेंटी थर्ड से। सो, इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं अबाउट प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। अभी तक हमने पढ़ा था अबाउट ड्रग्स और अल्कोहल और क्या उसके नेगेटिव इम्पैक्ट होते हैं, बट इस पर्टिकुलर पार्ट में हम लोग देखेंगे कि उसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं और इन केस अगर किसी कोई एडिक्ट है ही तो उसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। ठीक है, the age old adage of prevention is better than cure. एक बहुत ही पुरानी कहावत है कि जो प्रिवेंशन होता है वो क्योर से कई गुना बेटर होता है। वो यहाँ पे भी एकदम सही है। It is also true that habits such as smoking, taking drugs और alcohol are more likely to be taken up at a young age. मतलब कि लोगों में जो भी ये हैबिट्स होती है, चाहे वो स्मोकिंग की हो, चाहे वो ड्रग लेने की हैबिट हो, चाहे अल्कोहल कंज्यूम करने की हैबिट हो, ये बहुत ही यंग एज में स्टार्ट हो जाती है और मोस्टली एडोलेसेंस एज में, जब बच्चा चाइल्ड से एक प्रॉपर एडल्ट में कन्वर्ट हो रहा होता है। Hence it is best to identify the situation that may push an adolescent towards the use of drugs or alcohol and to take remedial measures well in time. मतलब सबसे पहला बेस्ट ऑप्शन क्या है कि हम वो सिचुएशन आइडेंटिफाई करें। ठीक है, हम, अ, जो सिचुएशन है जो एक एडोलेसेंट को पुश कर रही है कि भाई वो किस वजह से ड्रग्स लेने पे उतरा है या फिर वो अल्कोहल कंज्यूम होने पे उतरा है, तो वो क्या रीज़न है उसको हम आइडेंटिफाई करें। एंड व्हेन हम उसको आइडेंटिफाई कर लेंगे देन ऑब्वियसली थोड़ा सा हम उसके लिए रिमीडियल मेजर्स को ले सकते हैं, जो भी रिमीडियल मेजर्स पॉसिबल होंगे वो सब। In this regard the parents and the teacher have a special responsibility. इसमें क्या होता है, जो पेरेंट्स होते हैं और जो टीचर्स होते हैं उनकी बहुत ही एक स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। Parenting that combines with high level of nurturance and consistent discipline has been associated with lowered risk of substance abuse. देखो, एक तो ये चीज़ होती है कि अगर कोई पेरेंट है जो बहुत ही प्रॉपरली मतलब अपने बच्चे को देख रहा है शुरू से और उन्हें कोई भी ऐसा सिम्टम दिख रहा है कि या कोई भी ऐसी चीज़ दिख रही है कि जिस वजह से ये बच्चा इन चीज़ों की अ, तरफ जा सकता है, अल्कोहल, ड्रग्स या टोबैको की तरफ। अच्छा, इस कई बार क्या होता है, कई केसेस में पेरेंट्स क्या करते हैं, बच्चे को बिल्कुल निगलेक्ट कर देते हैं, तो वो चीज़ें उसको कहाँ देखने को मिलती हैं, जो दोस्ती या जो भी वो चीज़ें होती हैं वो उसको अपने दोस्तों में मिलती हैं, तो वो ऑटोमेटिकली टर्न लेता है टुवर्ड्स दीज थिंग्स, क्योंकि उसको घर पे वो सपोर्ट नहीं मिला। और कई केस ऐसे भी हैं जहाँ घर पे भी सपोर्ट मिला है तब भी, अ, क्या कहते हैं बच्चे को मतलब वो इन चीज़ों की तरफ जाता है, तो वहाँ पे भी क्या करना होता है कि इग्नोर नहीं करना चाहिए जो साइंस होते हैं, बिकॉज जो भी ड्रग्स, अल्कोहल या टोबैको की तरफ जाते हैं, कुछ साइंस होते हैं जो बहुत क्लियरली बताते हैं कि बच्चा एडिक्ट हो चुका है या धीरे-धीरे एडिक्ट हो रहा है। ठीक है, बट स्टिल सबसे पहली बात जो हम करेंगे दैट इज़ प्रिवेंशन की बात करेंगे, कंट्रोल की बात करेंगे। ठीक है, एंड ऑब्वियसली हम देखेंगे कि कैसे हम इसको लाइक प्रिवेंट कर सकते हैं। The first thing would be avoid undue peer pressure. एक बहुत ही कॉमन, अ, जिसे कहते हैं ना रीज़न जिसके वजह से बच्चा इन चीज़ों को लेता है, that is peer pressure. Peer pressure बहुत ज़्यादा, अ, मतलब बच्चों को ऐसा बनाता है कि वो इस चीज़ को लें। फॉर एग्जाम्पल एक ग्रुप में एक बहुत सारे बच्चे हैं, ठीक है, उसमें एक बच्चा है जो बिल्कुल ये सब चीज़ें नहीं करता, बट अगर तीन लोग करते हैं और फिर वो उसको बोलते हैं कि तू ट्राई कर, तो वो बोलेगा नहीं मैं नहीं करना चाहता, या what ever is a thing, वो बोलेगा मैं नहीं करूँगा। बट फिर क्या होगा कि वो उसको कुछ बोलेंगे कि तू लेता नहीं है इस तरह से, या फिर कई बार वो देख के उसको मन नहीं था बट उसने देखा कि उसके दोस्त हैं या जो भी है, उन चीज़ों की वजह से उसने फर्स्ट टाइम वो कंज्यूम करा। And obviously we all know कि पहली बार कंज्यूम करके भी कई बार वो लाइफ टाइम वाली चीज़ बन सकती है। Every child has his or own choice and personality which should be respected and nurtured. मतलब हर एक बच्चे की खुद की अपनी चॉइस होती है, पर्सनालिटी होती है, जिसको रिस्पेक्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं करना चाहिए कि अगर वो ये नहीं ले रहा तो क्यों नहीं ले रहा, गलत है, इस तरह से नहीं होना चाहिए। A child should not be pushed unduly to perform beyond his her threshold limits, be it studies, sports और अदर एक्टिविटीज़। एक और चीज़ है कि हर बच्चे का अपना थ्रेशोल्ड है, अपनी कैपेसिटी है, तो उसको पुश नहीं करना चाहिए कि करो करो करो, जबकि हमें भी पता है कि हम, हमारी कैपेबिलिटी क्या है। फिर जब आप किसी बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करते हो for certain things, be it education, be it some sports, तो उसको फिर वो चीज़ें ना, उसको उस चीज़ से एस्केप करने के लिए टेम्परेरी मेजर में वो लेता है ये अल्कोहल या ड्रग्स कि मैं थोड़े टाइम के लिए तो रिलीफ पाऊंगा, इस तरह से थिंकिंग होती है। इसीलिए जो फर्स्ट चीज़ है that is avoid undue peer pressure. सबसे बड़ी बात है कि आप पीयर प्रेशर को बिल्कुल कंट्रोल करके रखो। नेक्स्ट है education and counselling. Educating and counselling him her to face problem and stresses and to accept disappointments and failure as a part of life. मतलब कि सबसे पहली बात तो है कि अगर कोई भी बच्चा है जिसको कोई प्रॉब्लम है या वो आपको लग रहा है कि सही फेज से नहीं जा रहा है, be it studies, be it any other thing, be it relationships, तो there should be you know proper education and counselling for him और हर। काउंसलिंग में आप उसको गाइड कर सकते हो कि अगर ये चीज़ इस टाइम पे गलत है तो आगे जाके ठीक हो जाएगी, so you don't have to worry. दूसरी चीज़, कई बार बच्चे जो होते हैं ना वो डिसअपॉइंटमेंट्स, जो फेलियर्स होते हैं, ठीक है, लाइफ में जहाँ वो सक्सेस नहीं पा पाते, उसको परमानेंटली ले लेते हैं कि यही मेरी लाइफ है। तो हमें ये चीज़ उनको समझानी चाहिए, it's okay to accept disappointments कि नहीं हुआ कोई बात नहीं। एंड दूसरी चीज़, it would also be a worthwhile to channelize the child energy into healthy pursuits like sports, reading, music, yoga and other extra curricular activities. मतलब उसने क्या बोला कि बच्चे की जो एनर्जी है, अगर समझ लीजिए वो किसी चीज़ में नहीं अच्छा कर पा रहा है या कुछ भी ऐसी बात है, तो हम उस एनर्जी को चैनलाइज करें किस तरफ, कुछ भी जो उसका इंटरेस्ट हो, be it sports, reading, music हो गया, योगा हो गया, जहाँ भी बच्चे का इंटरेस्ट है उस सब की तरफ हम उसको चैनलाइज करें, उसको समझाएं कि कोई बात नहीं, ये नहीं हुआ, ये चीज़ें हैं।
ठीक है, बिकॉज बहुत सारे केसेस देखे गए हैं सुसाइड के after tenth class, after twelfth, when उनका रिजल्ट आता है और अच्छा नहीं आता, कई बार फेल हो जाते हैं, तो they take such drastic steps because they think that ये फाइनल है, बल्कि ऐसा नहीं होता। तो ये हमें उनको समझाना पड़ेगा, जो हम एडल्ट है, जो बड़े हो चुके हैं, हमें उन बच्चों को समझाना पड़ेगा कि this is not final thing, this is something कि बस एक फेज है जो निकल जाएगा, ठीक है। Seeking help from parents and peers. दूसरी चीज़ है, अ, अगर कोई बच्चा कोई प्रॉब्लम फेस कर रहा है, बी इट ड्रग्स या बी इट अल्कोहल और समथिंग, कि वो किसी गलत चीज़ों में पड़ गया है, तो उसको हमेशा अपने, मतलब उसके पेरेंट्स भी पहली बात तो सपोर्टिव होने चाहिए। ये नहीं कि तू तो घर से बाहर निकल जा, तूने ये कैसे कर लिया, ऐसे नहीं होना चाहिए कि ठीक है तुमने कर लिया, तुमसे तुम गलती से इन चीज़ों में पड़ गए हो, but we are there. So same thing applies for peers and parents कि भाई हम उनको बहुत अच्छे से गाइड करें और बच्चे को भी हेल्प लेनी चाहिए अपने पेरेंट्स से। Help may even be sought from close and trusted friends. अच्छे दोस्त जो हैं, अच्छे दोस्त, ठीक है, क्लोज और ट्रस्टेड, जिन पे भरोसा करा जा सकता है, ऐसे दोस्तों से भी हेल्प ली जा सकती है। Beside getting proper advice to sort out their problems, this would help young to vent their feelings of anxiety and guilt. देखो उसने क्या बोला, सॉरी, बिसाइड गेटिंग प्रॉपर, एक तो देखो क्या होगा कि बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्व होगी, ठीक है, अगर पेरेंट्स सपोर्टिव हैं, दोस्त सपोर्टिव हैं, they, they will definitely get some solution. But also वो जो उनकी एक फीलिंग है ना कि एनजाइटी की, गिल्ट की, जब आप कोई चीज़ सिर्फ अपने तक रखते हो, कुछ गलत चीज़, तो हमेशा वो एक फीलिंग आपको घेर लेती है कि नहीं यार गलत करा है, ये हुआ वो हुआ। सो वो फीलिंग भी निकल जाएगी अगर हम ने जो मतलब अगर थोड़ा भी हम हेल्प लेंगे तो। लुकिंग फॉर डेंजर साइंस। अब देखो मैंने क्या बोला था कि जो भी लोग ये चीज़ें कर रहे होते हैं, if someone is consuming drugs और if someone is consuming alcohol, तो देयर आर साइंस। ऐसा नहीं है कि वो बिहेवियर में चेंजेस नहीं आएगा। तो जो पेरेंट्स होते हैं या जो टीचर्स होते हैं, दे शुड बी अलर्ट, काफ़ी अलर्ट रहना होता है उन्हें, क्योंकि हम ही वो हैं जो उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कई बार बच्चे एकदम रिक्ल्यूस हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, they do not mix with others. So वो किस केस में होता है, उन्होंने एकदम से ड्रग्स लेना शुरू किया। टीचर्स के लिए दिस इज कि एक बच्चा अच्छा था, ब्राइट था या एवरेज था, अब एकदम से वो बहुत ही बेकार परफॉर्म करने लग गया, so there must be some reason कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। तो यहाँ पे भी लिखा है even friends if they find someone using drugs और अल्कोहल, तो उन्हें हेजिटेट नहीं करना चाहिए कि पेरेंट्स को बताया जाए या टीचर्स को बताया जाए। ऐसा नहीं कि मेरा दोस्त कर रहा है तो उसको बताऊँगा तो उसकी डांट पिट जाएगी तो मेरी दोस्ती खराब हो जाएगी। अच्छा दोस्त वही होगा उस टाइम पे जो, अ, पेरेंट्स की कंसर्न में ये बात डालेगा कि भाई आपका बेटा या बेटी जो भी है वो कुछ कर रहे हैं, ठीक है। Appropriate measures would then be required to diagnose the malady and the underlying causes. जो भी रीज़न है जिस वजह से वो बच्चा कर रहा है, जो प्रॉब्लम है, वो मेजर्स, अ, उन चीज़ों को सॉर्ट करने के लिए फिर मेजर्स लिए जा पाएँगे। This would help in in taking proper remedial steps और ट्रीटमेंट। दूसरी चीज़, इससे क्या होगा जो भी पेरेंट्स हैं, जो भी मतलब वेल विशर्स हैं, वो प्रॉपर एक स्टेप ले पाएंगे कि क्या करना चाहिए जिससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो। सॉरी, ठीक है। Now seeking professional and medical help. कई बार केसेस ऐसे होते हैं कि बच्चे अपने आप मान जाते हैं और धीरे-धीरे पेरेंट्स की गाइडेंस में they leave such things, but some time the situation are worse. वहाँ पे क्या होता है, बच्चे नहीं ले पाते हेल्प अपने पेरेंट्स की, अ, और पेरेंट्स की हेल्प के बाद भी उनको कुछ सोल्यूशन नहीं मिलता, तो वहाँ पे मेडिकल जो होता है ना हेल्प लेनी पड़ती है। तो they give certain medicine दे, जैसे आपने रिहाब भी सुना होगा, रिहाब में क्या करते हैं, कोई अगर, अ, बहुत ज़्यादा उसको नशा करने की आदत है वो छुड़वाते हैं, ठीक है। A lot of help is available in the form of highly qualified psychologist, psychiatrist and de-addiction and rehabilitation programs to help individual who have unfortunately got into the quagmire of drug alcohol abuse. देखो एक बात है, अ, कई बार ये केस हो जाता है कि ब-, वो जो पर्सन ले रहा है वो छोड़ना भी चाहता है, ऐसा नहीं है कि वो छोड़ना नहीं चाहता, बट ड्रग्स का ना ये इम्पैक्ट होता है बॉडी पे, वही विड्रॉल सिंड्रोम कि जब उसको छोड़ना शुरू करते हैं तो बॉडी रिजेक्ट करती है कि नहीं छोड़ना नहीं है, लेना है, दोबारा लेना है। जैसे कोई छोड़ने की कोशिश कर रहा है, एकदम से उसको एंजाइटी अटैक आया, उसको एकदम से तबीयत खराब होनी शुरू हुई, तो फिर वो उस चीज़ को ठीक करने के लिए दोबारा से कंज्यूम करेगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि, अ, अगर ऐसी सिचुएशन है तो खुद से नहीं कि बस नहीं लेना नहीं है, तब ऐसे काम नहीं चलेगा। तब धीरे-धीरे बॉडी में डोसेज कम की जाती है, मेडिकल और साइकाइट्रिस्ट और अल-, दूसरी तरह की मेडिसिन दी जाती हैं ताकि वो जो एडिक्शन है वो छूटे। तो हमें उसका ध्यान रखना है। With such help, the affected individual with sufficient effort and willpower get rid of the problem completely and lead a perfectly normal and healthy life. तो अच्छी अगर will power है, if someone really wants to improve और कोई सच में चाहता है कि वो अच्छे से बेटर होके रहे, तो वहाँ पे क्या होता है, उसकी प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो सकती है, वो परफेक्टली हेल्दी लाइफ जी सकता है, बट थोड़ा सा सपोर्ट सबकी तरफ से चाहिए होगा, ठीक है। तो इस पार्ट में हम लोगों ने देखा कि कैसे मतलब प्रिवेंशन हो सकता है और अगर हो चुकी है प्रॉब्लम तो कैसे कंट्रोल हो सकता है। दूसरी चीज़, इस चैप्टर, इस पार्ट के बाद हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो गया है, इसके नेक्स्ट पार्ट में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अ, और ये जो सीरीज़ है Biology in Human Welfare, इसमें हर टॉपिक को मैंने एनसीईआरटी के बहुत डिटेल में समझाया है, आपको वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और उसके अलावा डायरेक्टली मेरे चैनल पे जाइए, वहाँ playlist में 11th Biology, 12th Biology पे आप देखिए, आपको चैप्टर्स मिलेंगे और टॉपिक वाइज आपको ना वीडियोस मिलेंगे, आप उनको देख सकते हैं। तो आपको सब कुछ मोस्टली जितना भी टॉपिक आज तक कवर हुए हैं ऑलमोस्ट सब कुछ हो चुका है, एक आध चैप्टर बचा हुआ है, वो सब आपको वहाँ पे मिल जाएगा, आप पार्ट वाइज देख सकते हैं। Thank you so much.